हालो दोस्तों कैसे हो आप सभी स्वात करते हैं आप सभी कईवस्तिजी कोईज में तो दोस्तों आए जोए कि बिहार डियलेट इंटरेंस एकजम 2023 के लिए साइन्स का प्रैक्टिस एट नमर टू लेके आए हुए हैं क्योंकि इससे पहले आड़ेडी हम सभी वन प्रैक्टिस कंप्लिट कर चुके थी जिसका लिंक डिस्किप्शन में दिया हुआ है अगर नहीं कवर किये तो जरूर कर लिजेगा और आप सभी के लिए एक इस्पेशल वीडियो भी बना दिये हैं कि बिहार डियलेट इंटरेंस एक्जम 2023 का त्यारी किस प्रकार से आप सभी कर सकते है किस बुक को आपको proper follow करना है उसका भी वीडियो बना हुआ है link description में provide कर दिये हैं तो ये वीडियो को cover करने के बाद उस वीडियो को जरूर देख लिजेगा सारा रानिति उसमें share किये हुए कि आपको त्यारी कैसे करना है पढ़ाई कैसे करना है कितने गंटा आपको सब्सक्राइब करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करने जो भी वीडियो आए उसका नोड़े में सबसे पहले पराप्त उसे के फिर वीडियो को लाइक करके आप से शेयर जुरू किजिएगा अपने दोस्तों में आए फ़र्स्ट कोशन ये बंढ रहे हैं कि किसी जीव का वी हो जाएंगे जाती वरित के रूप में जाना जाता है अगर इन्सेट में किसी भी कोशन का पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे किमेंट बॉक्स घ्र को चलेंगे आप सभी कोश्चन के लिए रहे हर कोश्चन को किलियर करते चलेंगे आप सभी अगला कोश्चन है लिटमस को डैस से निकाला जा सकता है फ्रेंड राइट आंसर आप्शन मसी हो जाएंगे सेवाल से निकाला जा सकता है आप्शन मसी राइट आंसर हैंगे ध्यान रखेगा लीटमस को हम सभी किसे निकाल सकते हैं तो सिवाँ से निकाल सकते हैं कोशोن के लिए रही अगला कोशोन दिखीए अगला कोशोन ये बन रहे कि उस उत्तक का नाम बताईए जो जानवरों मे नहीं पाय जाता है फ्रेंड छ ले कोशोन में नहीं पाए जाता है क्या ची जानवरों में नहीं पाए जाता है तो मेरे इस्टो मेटिक उत्तक यह जानवरों में नहीं पाए जाता है जबकि वसा उत्तक डेंट्राइट और संयोजिक उत्तक यह सभी फ्रेंट जो कि जानवरों में पाय जाता है अगला कोश्चन है अगला कोश्चन यह बन रहे कि एनिमिया डैस की कमी के कारण होता है राइट आंसर आप्सन में भी जाएंगे लोहा की कमी के कारण एनेमिया रोग होता है फिर याद रखेंगे आप सभी किसके कमी के करण एनेमिया रोग होता है तो लोहा की कमी के करण एनेमिया रोग होता है कोश्चन के लिए आप सभी राइट आंसरेंगे याद रखेंगे लोहा अगला कोशन कर लेते हैं अगला कोशन ये बंड़े कि किस वैज्ञानिक ने उत्य परिवर्तन का सिध्धान्त दिया था फ्रेंड छले बताएंगे आप सभी किस वैज्ञानिक ने उत्य परिवर्तन का सिध्धान्त दिया था कोशन फाइब के लिए राइट आंसर क्या होगा राइट आंसर आप्सन मत जी जाएंगे ह्यूंगो डे वरीष ने उत्य परिवर्तन सिध्धान दिया था फ्रेंड अगला प्रस ने किस परकार के रक्त समू को सरभॉमिक दाता के रूप में जाना जाता है राइट आंसर आप्सन मत जी जाएंगे ओ नेगेटिव को फिर ओ नेगेटिव को जो फिर वो सरभॉमिक दाता के रूप में जाना जाता है सरभॉमिक दाता के रूप में जाना जाता है सरभॉमिक दाता के रूप में जाना जाता है कौन सा उर्बरक अतिधिक हाईग्रोइसकोपिक है राइट आंसर आफ़सन मड़ी जाएंगे यूरिया उर्बरक जेफिन ये अतिधिक हाईग्रोइसकोपिक है आफ़सन मड़ी राइट आंसरेंगे ध्यान रखेंगे आफसे भी अगला कोशन कर लेते हैं कोशिकाओं में ततकाल उर्जा उत्पादन के लिए विक्तियों को डैस लेना चाहिए राइट आंसर ओफिशन में एव जाएंगे गुल कोच लेना चाहिए तो कोशिकाओं में ततकाल उर्जा प्राप्त करने के लिए विक्तियों को क्या लेना चाहिए तो गुल कोच का 7 करना चाहिए option मर ए right answer रहेंगे अगला प्रसने D. वोनी कल्प को 10 की रूप में जाना जाता है right answer option मर जांगे मचलियों का स्वर्न यूग कहा जाता है याद रखेंगे आप से भी option मर डी right answer रहेंगे अगला question देख लिए जे E.S.Z. निम्न में से किस बीमारी के निदान के लिए निकाला जाता है तो ये मस्तिक के निदान के लिए निकाला जाता है E.S.Z. को याद रखेंगे option में A. right answer रहेंगे अगला question कर लेते हैं दुनिया का सबसे बड़ा जानबर कौन सा है चले बताएंगे option में 11 के लिए right answer क्या होगा दुनिया का सबसे बड़ा जानबर कौन सा है right answer option में A हो जाएंगे blue well फिर ब्लू वेल जो हैं ये दुनिया का सबसे बड़ा जानबर है option में A right answer है question के लिए रहें आई अगला question देखे निमलेकित में से कौन सा परती रक्षा के परकार है right answer option में दूनों A और B सहज परती रक्षा और अनु कूलक परती रक्षा अगरा question कर लेते हैं निमलेकित में से कौन सा जानबर एक लिंगी है तेल चट्टा option में से right answer है फिर तेल चट्टा जो है ये एक लिंगी होता है ध्यान रखेंगे आप सभी अगला question कर लेते हैं प्रोटीन के मूल घटक क्या है एमीनो अमल option में डी रेट आनसर है तो प्रोटीन का मूल घटक क्या है तो एमीनो अमल जो फिर वो क्या है प्रोटीन का मूल घटक है option में डी राइट आनसर हैंगे अगला question कर लेते हैं डेंगू किस के कारण होता है छले बताएंगे आप सभी डेंगू जो फिर ये किस के कारण होता है तो वीसानू के कारण होता है अगला question ने मेटामो फोर्सिस में नहीं देखा जाता है राइट आनसर अप सभी जएंगे मचलियों का वर्ग नहीं देखा जाता है इसमें ध्यान रखेंगे अगला question कर लेते हैं वायो चीप में क्या होता है राइट आनसर आपसन बढ़े जांगे RNA, DNA और प्रोटीन होता है वायो चीप में तो ध्यान रखेंगे आप सभी क्या-क्या महजूस होता है वायो चीप में तो RNA, DNA और प्रोटीन होता है question के लिए रिए सबसे बड़ी काई कोशी का कौन सी है तो आफसे को बताओंगे नियूरान फिर नियूरान जो है ये सबसे बड़ी क्या है काई कोशी का है अगला कोशन कर लेते हैं इसके अधिक मातरा में होने के कारण चौकलेट सेहत के लिए हानिकारक हो सकते हैं राइट आंसर आफसर में बीज़ेंगे निकल फिर निकल जो है ये अधिक चॉकलेट में पाए जाने के बाद क्या होगा ये सिहत के लिए हानिकारक हो सकता है अगला कोशन है नेमले खित में से जानवरों में होने वाली वाइरल बीमारी कौन सी है बुलू टंग आफसर में भी राइट आंसर रहेंगे फिर बुलू टंग जो है ये जानवरों में होने वाली ये एक वाइरल बीमारी ये ध्यान रखेगा आप सभी अगला कोशन कर लेते हैं अगला कोशन ये बंड़े की निम्बू में कौन सा बिटामिन पाया जाता है राइट आंसर आफसर में बिटामिन सी निम्बू में पाया जाता है जिसे इसकॉर्बिक एसिड भी काते हैं ये निम्बू में पाया जाता है तो कहें तो खटा पजार्थ में पाया जाता है अगला कोईशन कर लेते हैं दिये गे बिकल्पों में से कौन सी बिमारी सुवर में फैलती है स्वाइन फुलू स्वाइन फुलू जो है ये सुवर में सबसे अधिक मात्रा में ये बिमारी देखने को मिलता है यानि आफसर में भी राइट आंसर रहेंगे सुवर में कौन सी बिमारी फैलती है तो स्वाइन फुलू बिमारी अगला कोईशन कर लेते हैं अनुमस्तिक जिसे सेरी ब्लेम भी का जाता है ये अनुमस्तिक के लिए निमलेकित में से कौन सा सही नहीं है तो सही नहीं है आफसर में भी ये गती, भासन, द्रिष्ट, गंद, स्वाद, सुन, वाई, बृधी, आदी, कुन, नियंत्रित करता है ये बिल्कुल क्या है गलत है सही क्या है अनुमस्तिक के बारे में ये मस्तिक के पीछे की छेतर में इस्थिते बिल्कुल सत्ति है ये पस्च मस्तिक का एक हिस्सा होता है बिलकुल सत्य है ये सरीर के संतुलन को बनाए रखता है ये भी बिलकुल सत्य है सत्ति क्या नहीं है ये गती, भासन, द्रिष्ट, गन, स्वाद, सुनवाई, ब्रिधी, आदी को नियनतित करता है ये बिलकुल क्या है अनुमस्तिक के बारे में गलत कतने ध्यान रखेगा आप सभी अगला कोशन कर लेते हैं निमलिकित में से कौन अलग सम्मू से सम्बंदी थे रेविज फिर रेविज जो है यह अलग सम्मू से संबंदित है जबकि स्कोर्बिक सूखारोग रतोंदिक यह सबी एक वर्ग में आते हैं अगला कोईशन कर लेते हैं एसी कोईशिकाएं जीन में केंदरक पदार्त केंदर जिलिके बिना होता है डैस कोशिका कहलाती है तो इसे प्रोकेरियोटिक कोशिका कहा जाता है कोशन को समझे कोशन क्या कहाना चाह रहा है ऐसी कोशिका है जिन में केंदरक पदार्त केंदरक जिल्ली के बिना होता है उसे हम से भी क्या कहते है प्रोकेरियोटिक कोशिका कहते है यानि option में A right answer रहेंगे